Hello friends, welcome back to my YouTube channel style with Ritika. और आज मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत सारे blouses के डिज़ाइंस के बारे में। जैसे आप कोई भी साड़ी लेते हैं और उसमें आपको blouse का डिज़ाइन नहीं समझ में आता है। कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारी साड़ी का फैब्रिक इस टाइप का होता है कि वही सेम डिज़ाइन अगर हम दूसरे फैब्रिक में बनवाते हैं तो वो इतना अच्छा लुक नहीं देता है। इसलिए मैं अपने blouses का कुछ डिज़ाइन आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए विदाउट डिले कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले तो एक ये है मेरा blouse, इसका फैब्रिक था शिफॉन। तो शिफॉन के फैब्रिक बहुत ही लाइट फैब्रिक होता है। वैसे मुझे ये लगता है कि अगर आप स्लीव्स को डिज़ाइन करा रहे हैं तो आप नेक को थोड़ा सिंपल रहने दें तो थोड़ा डिसेंट लुक देता है। लेकिन इसमें मैंने क्या किया था, इसमें मैंने दोनों ही डिज़ाइन ऐड कर दिए थे। वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैंने क्यों किए थे। मुझे ये स्लीवलेस चाहिए था। अगर इस फैब्रिक में हम स्लीवलेस डिज़ाइन बनवाते तो बहुत अच्छा लगता, लेकिन स्लीवलेस में नहीं बनवा सकती थी। कहीं मुझे ऐसी जगह पर पहनना था जहाँ मैं स्लीवलेस नहीं पहन सकती थी, इसलिए मैंने इसकी स्लीव्स में थोड़ा सा डिज़ाइन ऐड कराया था। तो जो मैंने इसकी जिनसे मैंने ये स्टिच कराया था उनसे मैंने बोला था दूसरी स्लीव्स के लिए, लेकिन वो उस टाइम पर नहीं बन पाई, तो फिर मैंने ये पफ स्लीव इसमें ऐड करा ली थी, क्योंकि मुझे शॉर्ट स्लीव्स थोड़ी कम पसंद है। या तो क्वार्टर स्लीव्स हो या फिर एल्बो तक आती हूँ या फिर स्लीवलेस हो, तब डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसमें मैंने क्या करा था, इसमें मैंने पफ स्लीव्स दे दी थी थोड़ी सी, और पीछे मैंने इसमें ये ना, कई लोगों ने मुझे बोला था कि बो वाला डिज़ाइन बनवाओ, तो मैंने इसमें एक बो वाला डिज़ाइन भी ऐड कराया था। और इसमें एक ये पर्ल, छोटा सा पर्ल जो कि बहुत ही प्यारा लगता है, इस टाइप का एक डिज़ाइन बनवा लिया था मैंने ये। और इसमें मैंने ओपनिंग रखी थी साइड साइड में इसके ज़िप है, और ज़िप के ऊपर से ना इसमें एक हुक दिया होता है जो कि सेफ्टी के लिए आप लगवा सकते हैं और भी अच्छा रहता है। इसको बाद में हुक भी हुक भी लगा सकते हैं और पहनने के बाद इसका बहुत ही अच्छा लुक आता है। अगर मुझे इमेजेस मिली तो मैं साथ में इनके इमेजेस भी ज़रूर ऐड करूँगी, जिससे कि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आ सके। तो चलिए बात कर लेते हैं अभी हम नेक्स्ट blouse की। नेक्स्ट blouse है मेरा ये रेड कलर का। रेड कलर मैं बहुत ही कमी से कभी पहनती हूँ, लेकिन सिर्फ एक पूरी शादी में मैंने सिर्फ एक यही रेड कलर की साड़ी ली थी, उसी का ये blouse है। इसकी साड़ी बिल्कुल प्लेन है, वो भी मैंने एक वीडियो में आपके साथ शेयर करी थी, अगर आपने नहीं देखी है तो आप मेरी वीडियो को जाकर देख सकते हैं। और इसमें मैंने क्या कराया था, क्योंकि इसमें ना खुद ही इतना हैवी वर्क है blouse के अंदर, तो आपको कुछ डिज़ाइन कराने की खास ज़रूरत ही नहीं है। इसमें मैंने बस साइड जिप दी थी। होता क्या है, ऑलमोस्ट हम लोग क्या करते हैं कि बैक में इसकी ओपनिंग रखते हैं, तो अगर हम जिन भी blouses में हम बैक में ओपनिंग रखते हैं उनमें हम ना खुद से blouses को नहीं बंद कर सकते, तो हमें किसी न किसी की हेल्प लेनी होती है उसको पहनने में। इसलिए मैंने इनमें ऑलमोस्ट सारे blouses में एक दो blouse को छोड़कर मैंने साइड जिप कराई थी।
क्योंकि जब आप फ्रंट से पल्लू लेते हैं तो आप पल्लू को किसी भी स्टाइल में ले सकते हैं और अगर आप फ्रंट में ओपनिंग लेते हैं तो पल्लू को लेने में थोड़ा डिस्कम्फर्ट हो सकता है, इसलिए मैंने साइड ओपनिंग रखी थी इनकी। और पीछे ना इसकी बहुत ही छोटी सी डोरी दी थी, लटकन मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है। लटकन से क्या होता है कि आपके हेयर्स में और आपकी कुछ एसेसरी अगर होती है तो आपके उसमें ना अटक सकता है, इसलिए मैं लटकन को थोड़ा अवॉइड करती हूँ। किसी किसी में लगवा लेती हूँ, लेकिन सारे blouses में लटकन में नहीं लगवाना चाहती। अदरवाइज़ आपकी चॉइस है वो, अगर आपको अच्छी लगती है तो आप लगवा सकते हैं। तो मैंने इसमें फैब्रिक की लटकन दी थी, तो फैब्रिक की लटकन से कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं होती, इसलिए मैंने ये फैब्रिक की छोटी सी लटकन इसमें लगवा ली थी। और blouse अपने आप में ये हैवी है तो इसमें कुछ ऐसा बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी कराने की, इसलिए मैंने बस इसका बैक का थोड़ा सा डीप नेक रखा था। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम इस blouse की। इसका फैब्रिक है ऑर्गेन्जा और इसकी साड़ी का कलर बहुत ही प्यारा है, कुछ इस टाइप का कलर है, उसकी वीडियो भी मैंने कई बार बना रखी है। तो मैंने इसमें क्या किया था कि ऑर्गेन्जा का ये ना थोड़ा सा ट्रांजी फैब्रिक होता है, अगर अगर इस blouse में मैं सारे blouse में इनर लगवा देती इस फैब्रिक में, ट्रांजी फैब्रिक में, तो इसका लुक ना इतना अच्छा नहीं आता। तो मैंने क्या किया कि इसका ना पीछे मैंने इसमें सारे में लगाया था, जिससे क्या जब हम साड़ी का पल्लू लेते हैं पीछे तो यहाँ पर पिन लगती है। जब आप पिन यहाँ पर टक करेंगे ना और अगर आप खाली इस वाले फैब्रिक को रहने देंगे तो वो फैब्रिक ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। इसलिए मैंने बैक में पूरा इनर लगवाया था और फ्रंट में जितना मुझे चाहिए था, यहाँ से मैं कंफर्टेबल थी लगवाने में, तो मैंने इसको योक डिज़ाइन दिया था थोड़ा सा, और ये मुझे बहुत अच्छा लगता है पहनने के बाद। यहाँ पर हल्की स्किन नज़र आती है लेकिन पीछे ये पूरा कवर रहता है। और इसकी स्लीव्स में मैंने बिल्कुल नहीं लगवाया था। तो इसका पीछे से स्क्वायर नेक है जो कि मुझे बहुत पसंद है, और इसकी साड़ी भी बहुत अच्छी लगती है पहनने के बाद। तो आप ट्रांजी blouse में कुछ इस टाइप का डिज़ाइन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और नेक्स्ट blouse है ये मेरा सिल्क की साड़ी का, इसके साथ में एक कंट्रास्ट कलर में सिल्क साड़ी है। और ऐसा नहीं है कि अगर मैंने एक blouse स्टिच कराया तो मैं उसे दूसरी साड़ी के साथ पेयर नहीं करूँगी। मेरे साथ क्या होता है, ऑलमोस्ट मैं ऐसे करती हूँ, मैं कंट्रास्ट में कोई सा भी blouse किसी भी साड़ी के साथ मैच करके पहन लेती हूँ और वो सीरियसली बहुत अच्छा लुक देता है। वो भी मैं आपके साथ इसी वीडियो में शेयर करूँगी कि मैंने इस blouse को दूसरी कौन सी साड़ी के साथ पेयर किया था। तो चलिए देखिए मैं बताती हूँ, सिल्क में बहुत ज़्यादा डिज़ाइन की नीड नहीं होती है। तो मैंने इसकी एल्बो लेंथ की स्लीव्स रखवाई थी और फ्रंट में ये बिल्कुल प्लेन है, वी नेक है हल्का सा। और बैक में ना इसके की होल डिज़ाइन दिया था मैंने, तो की होल को थोड़ा बड़ा करा लिया था। और लास्ट में इसके तीन बटन ये गोल्डन कलर में कंट्रास्ट में जा रहा था, जो कि बहुत अच्छा डिज़ाइन लगा। तो मैंने कुछ इस टाइप का इसका डिज़ाइन बनवाया था और मुझे ये अच्छा लगता है। जिन दीदी से मैंने इसको स्टिच कराया था उन्होंने फ्रंट नेक भी पहले उसका इतना ही कर दिया था जितना बैक है, तो मुझे वो थोड़ा छोटा लगा। उसके बाद मैंने क्या किया, क्योंकि बैक भी इसका छोटा है और फ्रंट भी अगर छोटा हो जाता तो उतना अच्छा लुक नहीं आता, इसलिए मैंने फ्रंट नेक को थोड़ा डीप करा लिया था और बैक नेक को इसी टाइप से रहने दिया था, जिससे कि इसका की होल अच्छे से दिखाई दे सके।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट साड़ी थी मेरी ना जॉर्जेट की ग्रे कलर में। मुझे ये कलर बहुत पसंद है। मुझे ना लाइट कलर ज़्यादा पसंद आते हैं या फिर अगर आप उनको कंट्रास्ट में पेयर करते हैं तब भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो वैसे तो अपनी अपनी चॉइस होती है किसको क्या पसंद है, लेकिन मैं अपना बता रही हूँ कि मुझे ना ये कलर की साड़ी, इसमें ना सारा बॉर्डर में इस टाइप से पर्ल वर्क ही दिया हुआ था, जैसे इसमें पर्ल्स लगे हुए हैं। तो अगर इसको नाइट में पहनते हैं तो ये और भी ज़्यादा अच्छी लगती है और ये मैंने दिल्ली से परचेज़ की थी। और उसके बाद मैंने क्या किया, इसमें मैंने खाली एक यही blouse ऐसा था जिसमें मैंने ना बैक ओपनिंग करा ली थी, क्योंकि इसका डिज़ाइन ही कुछ इस टाइप का था। इसमें ज़्यादा अच्छे से ये शो नहीं हो पा रहा। कुछ इस टाइप का डिज़ाइन था क्योंकि इसमें ना सिलुएट पड़ गए हैं रखे रखे थोड़े टाइम से। तो इस टाइप का इसका डिज़ाइन था और बैक में इसकी ओपनिंग थी। तो इसको मैं किसी और की हेल्प के बिना पहन नहीं पाती हूँ, इसलिए मैं ना बैक ओपनिंग को थोड़ा अवॉइड करती हूँ। और इसके नेक पर जो पर्ल वर्क है, इस टाइप से आप कंट्रास्ट में अगर आप कोई भी blouse बनवा रहे हैं और अगर आप बुटीक वाले को पैसे देने में कंफर्टेबल हैं then okay, और अगर आप नहीं हैं और आप बजट में बनाना चाहते हैं तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप शॉप से जाइए और बहुत ही ईजिली पर्ल अवेलेबल होते हैं, आप उनको ख़रीदिए और फैब्रिक ग्लू आती है, आप उससे उसको पेस्ट कर सकते हैं किसी भी नेक डिज़ाइन पर, किसी भी स्लीव पर, जो कि आपको बहुत ही रिच लुक देगा और बहुत ही अच्छा लगेगा। आप इस हैक को भी ट्राई कर सकते हैं। मैंने ऑलमोस्ट blouses को पैडेड ही बनवाया था क्योंकि पैडेड पहनने में थोड़ा कंफर्टेबल रहता है। तो अगर आप विदाउट पैड भी कंफर्टेबल हैं तो आप वो भी बनवा सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप पार्टी वेयर blouse पहन रहे हैं और आप थोड़े स्किनी साइड में हैं, हैवी साइड में नहीं है, तो आप पैडेड blouse को ही ट्राई करें, वो ज़्यादा अच्छा लुक देगा आपको पार्टी वेयर में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं पिकॉक शेड में कुछ इस टाइप की मेरी ये साड़ी थी, लाइट सिल्क था और इसका बॉर्डर कुछ इस टाइप का दिया हुआ है, जैसे इसमें सिरोस्की टाइप दिख रही है आपको साइड में, और मैंने बस इसमें पाइपिंग ही लगवाई थी। और एक ये blouse मैंने बिल्कुल सिंपल बनवाया था और फ्रंट ओपनिंग के साथ बनवाया था। तो फ्रंट ओपनिंग में वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, आप आराम से इजीली पहन सकते हैं कहीं पर भी कंफर्टेबल। पल्लू को आपको बहुत अच्छे से हैंडल करना होता है, उसमें पिन अच्छे से लगी होनी चाहिए। मैंने इसके बैक में भी एक पाइपिंग लगवाई थी कंट्रास्ट में, क्योंकि इसका बॉर्डर ना थोड़ा कंट्रास्ट में है, इसलिए मैंने इसकी पाइपिंग ली थी। तो अगर आपको कभी भी कोई डिज़ाइन समझना है और आपको सिंपल और डिसेंट लुक पसंद है तो आप खाली उसकी पाइपिंग भी लगवा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा लुक देती है। blouse हो या फिर सूट स्टिच करा रहे हो, कुछ भी हो, तो पाइपिंग आपको बहुत हेल्प करने वाली है। तो चलिए बात कर लेते हैं अभी हम लास्ट डिज़ाइन की, अपने आज के लास्ट डिज़ाइन की, last but not the least. तो आज के लास्ट डिज़ाइन की बात कर लेते हैं जो क्या है येलो कलर में, और इस कलर में मुझे कपड़े आते हैं बहुत ज़्यादा पसंद। ये मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किया हुआ है कि येलो कलर और मुझे पसंद आए ऐसा हो ही नहीं सकता। मस्टर्ड येलो, येलो के बहुत सारे शेड्स होते हैं। तो चलिए बात करते हैं अभी हम इसके डिज़ाइन की। तो इसका डिज़ाइन मैंने क्या कराया था, इसकी साड़ी भी इसी टाइप के लाइट सिल्क में है फैब्रिक में। तो उसमें क्या हुआ है, उसमें बॉर्डर भी इसी टाइप का है, गोल्डन वीविंग का ही बॉर्डर है उसके अंदर, कुछ खास इस टाइप से अलग कंट्रास्ट में कोई डिज़ाइन नहीं है, तो इसलिए मैंने इसके साथ एक्सपेरिमेंट भी नहीं करना चाहा। मैंने क्या किया, इसको सिंपल फ्रंट ओपनिंग के साथ बनवाया और इसकी स्लीव्स नहीं लगवाई, स्लीवलेस बनवाया था मैंने ये। तो मुझे ये पहनने के बाद बहुत अच्छा लुक देता है। और मैंने इसके बैक में थोड़ा सा ना ये डीप डिज़ाइन रखवाया था, जो कि मुझे बहुत पसंद है। और बहुत ही लाइट सी डोरी है इसके अंदर, कुछ भी हैवी नहीं है और कुछ भी अटकने वाला टाइप डिज़ाइन नहीं है इसके अंदर। तो अगर आप स्लीवलेस पहनने में कंफर्टेबल हैं तो आप स्लीवलेस बनवा सकते हैं, बहुत ही डिसेंट लुक देते हैं। और अगर आप स्लीवलेस पहनने में कंफर्टेबल नहीं हैं या फिर आप हर जगह स्लीवलेस नहीं डाल सकते हैं तो आप कुछ blouses को स्लीवलेस रख लीजिए, जिससे कि आप बाहर कहीं जा रहे हैं या फिर आप जहाँ कंफर्टेबल हैं वहाँ पहन सकते हैं। और कुछ blouses को आप क्वार्टर स्लीव्स रख लीजिए। इंस्टेड मुझे शॉर्ट स्लीव्स कम पसंद है, अगर आपको पसंद है तो आप रखवा सकते हैं। और अगर आपको कोई डिज़ाइन समझ नहीं आ रहा है तो आप पाइपिंग लगवा लीजिए उसमें, और लटकन को आप थोड़ा सा अवॉइड कर लीजिए, क्योंकि उससे ना थोड़ा ड्रेस का लुक ही चेंज हो जाता है, मतलब आपके बालों में अटक जाएगी, आपकी ड्रेस में अटक जाएगी, तो थोड़ा डिस्कम्फर्ट होता है इसलिए। अदरवाइज़ अगर आप लटकन लगवाने में भी कंफर्टेबल हैं तब लटकन भी आप लगवा सकते हैं। और थोड़ा सा फैब्रिक के अकॉर्डिंग डिज़ाइन को चूज़ करिए, थोड़ा देख लीजिए कि आपकी साड़ी कौन सी साइड में है, हैवी साइड में है या फिर लाइट साइड में है, तो उसके अकॉर्डिंग भी आप डिज़ाइन को चूज़ कर सकते हैं, जिससे क्या आपके डिज़ाइन में बैलेंस क्रिएट होगा। तो जब बैलेंस हो जाएगा तो वो बहुत अच्छा लुक देगा। इंस्टेड ऑफ मैसी लुक को आप थोड़ा सा अवॉइड करिए, हर चीज़ में मैसी बनाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपने स्लीव्स में डिज़ाइन ले रहे हैं तो नेक को आप प्लेन रहने दीजिए, और अगर आप नेक में हैवी डिज़ाइन ले रहे हैं तो आप स्लीव्स प्लेन रहने दीजिए। बाकी आपकी चॉइस है। तो चलिए आज की वीडियो को कर लेते हैं हम यहीं पर स्टॉप। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए मिलते हैं अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.